नमस्कार, आप देख रहे हैं news4Nation और मैं हूं शुभी आपके साथ। आज पूरे देशवासियों के लिए एक ऐतिहासिक दिन था, क्योंकि आज के दिन ही प्रधानमंत्री narendra modi ने राम मंदिर हेतु bhumi pujan का शुभ कार्य संपन्न किया। सबसे पहले जब प्रधानमंत्री वहां पहुंचे तो उन्होंने हनुमानगढ़ी में जाकर एक पौधारोपण किया और उस पौधे का नाम था पारिजात। ये शायद आप सब सोच रहे होंगे कि आखिर narendra modi ने पारिजात के पौधे को ही क्यों रोपा, इसका क्या कुछ खास महत्व है हिंदू धर्म में, ये हम आपको आज बताते हैं। पारिजात का पेड़ बहुत खूबसूरत होता है। इसके फूल को भगवान हरि के श्रृंगार और पूजन में प्रयोग किया जाता है, इसलिए इस मनमोहक और सुगंधित पुष्प को हर श्रृंगार के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू धर्म में इस वृक्ष का बहुत महत्व माना जाता है। ऐसे भी मान्यता है कि पारिजात को छूने मात्र से ही व्यक्ति के शरीर की सारी थकान मिट जाती है। पारिजात का वृक्ष ऊंचाई में दस से पच्चीस फीट तक का होता है। इसके इस वृक्ष की एक खास बात ये भी है कि इसमें बहुत बड़ी मात्रा में फूल लगते हैं। एक दिन में इसके कितने भी फूल तोड़े जाएं, अगले दिन इसमें फिर बड़ी मात्रा में फूल खिल जाते हैं। यह वृक्ष खास तौर से मध्य भारत और हिमालय की नीची तराइयों में अधिक उगता है। ये फूल रात में ही खिलता है और सुबह होते ही इसके सारे फूल झड़ जाते हैं, इसलिए इसे रात की रानी भी कहा जाता है। हरसिंगार का फूल पश्चिम बंगाल का राजकीय पुष्प भी है। दुनिया भर में इसकी सिर्फ पांच प्रजातियां पाई जाती है। कहा जाता है कि धन की देवी लक्ष्मी को पारिजात के फूल अत्यंत प्रिय हैं। पूजा पाठ के दौरान मां लक्ष्मी को ये फूल चढ़ाने से वो प्रसन्न होती है। खास बात ये है कि पूजा पाठ में पारिजात के वे ही फूल इस्तेमाल किए जाते हैं जो वृक्ष से टूटकर गिर जाते हैं। पूजा के लिए इस वृक्ष से फूल तोड़ना पूरी तरह से निषेध है। एक मान्यता ये भी है कि चौदह साल के वनवास के दौरान सीता माता हरसिंगार के फूलों से ही अपना श्रृंगार किया करती थी। बाराबंकी जिले के पारिजात का वृक्ष को महाभारत कालीन माना जाता है, जो लगभग पैंतालीस फीट ऊंचा है। मान्यता है कि पारिजात का वृक्ष की उत्पत्ति समुद्र मंथन से हुई थी, जिसे इंद्र ने अपनी वाटिका में लगाया था। कहा जाता है कि अज्ञातवास के दौरान माता कुंती ने पारिजात पुष्प से शिव पूजन करने की इच्छा जाहिर की थी। माता की इच्छा पूरी करने के लिए अर्जुन ने स्वर्ग से इस वृक्ष को लाकर यहाँ स्थापित कर दिया था। तभी से इस वृक्ष की पूजा अर्चना की जाती रही है।
इसके साथ ही पारिजात अपने औषधीय गुणों के लिए भी बहुत जाना जाता है। हर दिन इसके एक बीज के सेवन से कई तरह के रोग ठीक हो जाते हैं। इसके फूल हृदय के लिए भी उत्तम माने जाते हैं। इनके फूलों के रस के सेवन से हृदय रोग से बचा जा सकता है। इतना ही नहीं, पारिजात की पत्तियों को पीसकर शहद में मिलाकर खाने से सूखी खांसी भी ठीक हो जाती है। पारिजात की पत्तियों से त्वचा संबंधित रोग भी ठीक हो जाते हैं। तो पारिजात के पेड़ का औषधीय गुण के साथ साथ धार्मिक गुण भी बहुत ज़्यादा है। इसके साथ ही इसका आयुर्वेदिक दवाओं में भी भारी मात्रा में प्रयोग किया जाता है। तो शायद यही एक खास वजह है जिसकी वजह से आज पीएम मोदी ने पारिजात के पौधे को ही पौधारोपण के लिए Ayodhya में चुना। तो फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए news4nation. नमस्कार।